बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Gohar Publishers. This is Hamna Binte Shehzan. Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज के इस वीडियो लेसन में हम Gohar Urdu Qaida playgroup class का एक नया कॉन्सेप्ट देखेंगे और कॉन्सेप्ट हमारे पास है रंगों के नाम। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं रंगों के नाम। यहाँ पर हम कुछ रंग देखेंगे और साथ देखेंगे उनके नाम। तो सबसे पहले हमारे पास जो रंग है आप स्क्रीन पे देख सकते हो वो लाल है। लाल रंग का क्या होता है? लाल रंग का अनार होता है, लाल रंग के फूल होते हैं, लाल हमारे पास रंग है। नेक्स्ट हमारे पास है पीला। पीले रंग का हमारे पास सूरज होता है, सूरजमुखी का फूल होता है, ये है पीला रंग, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। नीला, नीले रंग का हमारे पास नीला आसमान है। इसी तरीके से हरा रंग, हरे रंग के हमारे पास दरख्त हैं, पौधे हैं, मगरमच्छ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, खीरा है, भिंडी है, ये सब हरे रंग की हैं। अब इसी तरीके से अगर आप Gohar Urdu Qaida सफ़ा नंबर चौदह पे देखो तो सफ़ा नंबर चौदह पे आप देख सकते हो मुख्तलिफ चीज़ें, जैसे कि आपको नज़र आ रही हैं सेब है, सेब हमारे पास लाल रंग का है, गुब्बारा नीला रंग करना है, चूज़ा इसमें पीला रंग करना है और पत्ता इसमें सब्ज़ रंग करना है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा रंग करना है? जी, अब आप देखें तो आपको अगर बच्चे को पढ़ना नहीं भी आता तो आप अगर, अगर ध्यान से देखें तो ये हमने कलर टैग लगा दिए हैं। ये, ये लाल का लगा दिया है, ये नीले का लगा दिया है, ये हरे का लगा दिया है और ये पीले का लगा दिया। अब इसको देखते हुए बच्चा जो है वो रंग भरेगा। रंग भरने के लिए बच्चा ब्रश से रंग भर सकता है। बच्चा रंग भरवाने के लिए आप बच्चे से क्रेयॉन से रंग भरवा सकते हैं, आप कलर पेंसिल से बता सकते हैं। और इसी तरीके से बच्चों से जब आपने रंग बतान भरवाने हैं तो साथ साथ बच्चों से आपने पूछना है, आपने सवाल पूछना है कि उनको कौन सा रंग अच्छा लगता है। कोई बच्चा कहेगा मुझे लाल रंग अच्छा लगता है, कोई बच्चा कहेगा मुझे नीला रंग अच्छा लगता है, तो कोई कहेगा मुझे हरा रंग अच्छा लगता है। तो साथ ही आपने बच्चे से पूछना है कि उन्हें जो रंग अच्छा लगता है वो रंग अच्छा क्यों लगता है। ये एक बच्चे का ब्रेनस्टॉर्मिंग का और ब्लूम टेक्सोनॉमी का एक लेवल इंक्रीज़ करेगा, क्रिटिकल थिंकिंग का, और इस तरह बच्चे में हायर और ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स जो हैं वो डेवलप्ड होंगे। इसी तरीके से अगली हमारे पास सफ़ा नंबर पंद्रह पे एक और एक्टिविटी है। सफ़ा नंबर पंद्रह की जो हमारे पास एक्टिविटी है वो है आवाज़ें। आवाज़ें हमारे पास बेसिकली मॉन्टेसरी का एक मॉड्यूल होता है जिसमें हम बच्चों को डिस्क्रिमिनेटिंग साउंड्स करवाते हैं, इन्वायरमेंटल यानी कि इर्द गिर्द की आवाज़ों की पहचान कराते हैं। और इसका मकसद ये होता है कि बच्चा इर्द गिर्द की आवाज़ों की पहचान करते हुए बता सके कि कौन सी आवाज़ किस चीज़ की आवाज़ है और ये आवाज़ जो थी ये आपकी लाउड थी या आपकी सॉफ्ट आवाज़ थी, बच्चा इसके बारे में बात कर सके। और साथ ही जब बच्चा बात करेगा और आवाज़ों की पहचान करेगा तो बच्चा बेसिकली बच्चे की अटेंशन, ऑब्जर्वेशन दोनों चीज़ें डेवलप होंगी। अब इस एक्टिविटी को करवाने के लिए आपने डायरेक्ट ऐसे आवाज़ें नहीं निकलवानी, ये एक्टिविटी आपने बहुत ध्यान से करवानी है। इस एक्टिविटी में आप देख सकते हो कि हमारे पास चार ऑब्जेक्ट्स हैं। ये चार ऑब्जेक्ट्स हमारे पास कौन से हैं? ये चार ऑब्जेक्ट्स में हमारे पास एक परिंदे की आवाज़ है, एक बकरे की आवाज़ है, बिल्ली की आवाज़ है और साथ ही आपके पास एक मुर्गे की आवाज़ है। अब इन चारों चीज़ों के आपने चार फ्लैश कार्ड लेने हैं। आप परिंदों में से स्पेसिफिक कर सकते हो चिड़िया को, आप चिड़िया का फ्लैश कार्ड दिखाओगे और चिड़िया का फ्लैश कार्ड दिखाने के बाद बच्चे से कहोगे ये क्या है। बच्चे को बताना है कि ये चिड़िया है और चिड़िया चू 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 करती है। इसी तरीके से आपने बकरे की तस्वीर दिखाते हुए, फ्लैश कार्ड दिखाते हुए आपने कहना है ये बकरे का फ्लैश कार्ड है और बकरा मैं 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 करता है। फिर आप बिल्ली का फ्लैश कार्ड दिखाएंगे और बिल्ली का जब फ्लैश कार्ड दिखाएंगे तो बच्चे को बताएंगे कि ये बिल्ली है और बिल्ली की आवाज़ होती है म्याऊं म्याऊं म्याऊं। और उसके बाद जब आप बच्चे को मुर्गे की तस्वीर दिखाएंगे और उसका फ्लैश कार्ड जो भी दिखाएंगे तो बच्चे से मुर्गे की आवाज़ बताएंगे और बच्चा मुर्गे की आवाज़ देखकर, मुर्गे की तस्वीर देखकर आप उसको जब आवाज़ बताएंगे कि कुकड़ू कड़ू कुकड़ू कड़ू। फिर उसी तरीके से अब आपने सिर्फ बच्चे को फ्लैश कार्ड दिखाने हैं। बच्चे को फ्लैश कार्ड दिखाकर बच्चे से कहना है ये जिस चीज़ का मैंने फ्लैश कार्ड दिखाया है अब मुझे इसका नाम बताओ। जैसे कि आपने बिल्ली का दिखाया तो बच्चे ने कहा बिल्ली और ये म्याऊं म्याऊं करती है। फिर आपने मुर्गे का दिखा दिया, बच्चे ने बताया ये मुर्गा है, मुर्गा कुकड़ू कुकड़ू करता है। फिर आपने बकरे का दिखा दिया और बच्चे ने कहा ये बकरा है और ये मैं मैं करता है। आपने बच्चे को चिड़िया का दिखा दिया और कहा चिड़िया चू चू करती है। इस तरीके से बच्चे को नाम भी आएगा और आवाज़ निकालनी भी आएगी, आवाज़ की पहचान भी आएगी। अब आपने क्या करना है, जो एक्चुअल इसका पर्पज़ है इस सफ़े का कि मुशाहिदा करना, आवाज़ों की पहचान करवाना, जो कि प्ले ग्रुप की मॉन्टेसरी का मॉड्यूल है। अब आपने क्या करना है, अब आपने बच्चे को आवाज़ सुनवानी है और पूछना है कि ये किस चीज़ की आवाज़ है। लेकिन याद रहे कि पहले आप इन चार चीज़ों की प्रैक्टिस करवा रहे हैं तो पहले आप सिर्फ इन्हीं चार की करवाएंगे। इस लेवल पे अभी कोई नया जानवर ऐड मत कीजिएगा। अब जैसे कि बच्चे से कहा म्याऊं म्याऊं, ये किस चीज़ की आवाज़ है? बच्चे ने कहा ये बिल्ली की। आपने कहा कुकड़ू कुड़ू, ये किस चीज़ की आवाज़ है? बच्चे ने कहा मुर्गे की। आपने कहा मैं मैं, ये किस चीज़ की आवाज़ है? बच्चे ने कहा बकरे की। चू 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 किस चीज़ की आवाज़ है? चिड़िया की। आप ये आवाज़ें खुद से भी निकाल सकती हैं और बच्चा गैस कर सकता है।
इसके अलावा आप इसकी जो आवाज़ें नेट से डाउनलोड करके वो भी सुनवा सकती हैं। जब इन चार चीज़ों पे बच्चों की ग्रिप हो जाएगी तो फिर हम मज़ीद बच्चों को आवाज़ें सुना सकते हैं। हम इसमें जानवरों में मज़ीद आवाज़ें ऐड कर सकते हैं, हम तोते की आवाज़ ऐड कर सकते हैं, हम इसमें गधे की आवाज़ ऐड कर सकते हैं, हम इर्द गिर्द की चाबियों के गुच्छे की आवाज़ ऐड कर सकते हैं, हम गुब्बारा फटने की आवाज़ ऐड कर सकते हैं, ताकि बच्चा बता सके और वाज़ेह फ़र्क बता सके। लेकिन शुरू हम इधर से करेंगे और इसी तरीके से आप ऑब्जेक्ट लोगे। ये इस एक्टिविटी का हमारा पर्पस ये था। अब चलते हैं सफ़ा नंबर सोलह पे। सफ़ा नंबर सोलह पे अब बच्चे ने बेसिकली अपनी उंगली की मदद से ये छपाई करनी है। इसके लिए आप आबी रंग इस्तेमाल यानी कि वाटर कलर्स का इस्तेमाल करेंगे और इसी डिज़ाइन को दोहराएंगे। आप इस डिज़ाइन को दोहराने के लिए ये वाले रंग भी ले सकते हो, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आप अपने पसंद के रंग लो या पीछे जो हमने रंग पढ़े थे, जैसे कि लाल पड़ा था, हरा पड़ा था, पीला पड़ा था, नीला पड़ा था, आप वो रंग भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन उंगली को इस्तेमाल करते हुए हम यही छपाई जो है वो नीचे इस डिज़ाइन को दोहराएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो लेसन पसंद आया होगा। एक नए वीडियो लेसन के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।